लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें मैं सदकर्म का प्रमाण देने वाली और आराधकों की आराधना भक्ती हूँ मैं मानव को सदकर्मी बनाने वाली सत्य और सदाचारी का प्रदीग पूजा हो गजानन की तर्क सम्मत बात सुनकर ब्रह्मदेव लोट जाते हैं नारत से उत्तेजित दिती शामभु की और वरांगी की तपस्या सफल होते देख आहत होती है ओम कर्भथे लें नमस ओम कर्भथे लें नमस ओ मर्थे लेग् ये लेख़त mila ूऔ Oum Mahapadishaya Namah Om Gangađalpadyenam Om Mahapadishaya Namah Oum Graagirakyaya Namah Om Gangađalpadyenam Om Mishwara d Намah Oum Parambikāya Namah विश्वबरदा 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 विश्वबरद अध्वा, बहुत कट हमारे समीब ते ओम गण गणपद्ये नमध ओम गणपद्ये नमध ओम गणपद्ये नमध पिताश्री आपके आराद है परंदेव श्री महागनेश के अफ्तार इन दोनों दैत्य माताओं को कहां लिये जा रहे हैं देवराज एंक्रि परंदेव श्री महागनेश के आरादना करने के कारण इन दोनों को देव्यों का पद मिल गया है इसी कारण इन्हें स्वर्ग में रहने का अधिकार भी मिल गया है देत्य कुल में जन लेने वाली देत्यों को देव्यों का पद स्वार का सुख्भोग और अदितिक पूत्र इंद्र को कुछ भी नहीं कुछ पाने के लिए कुछ प्रयास भी करना पड़ता है देवराज परन्तु प्रयास और संगर्ष तो आप करना ही नहीं जानते इसलिए शुबशक्तियां आपके लिए कुछ भी करने को उच्शुक नहीं होती अब आप ही अपने माता और पिता के समान्य परन्देव श्री महागणेश की आरादना करके अपना एच्छे द्वर्धान प्राप्त करें आपका कल्यान होगा फ्रणा माता फ्रणा पिताश्री जब ये दोनों दैथ्मिया दुष्ट भ्यासूर के साथ स्वर्ग में निवास करेंगी तो मेरी श्री महागणेश आरतना का उत्तेशी क्या अपनी वाणी पर अंकुष लगा अइंद्र शाम्भूकी और वारंगी अब दैतिनिया नहीं है परम द्यों श्री महागणेश की क्रिपा से वे देवियां बद गई है और उनका आदर करना हर महागणेश भक्त का करतव्य है हाँ ऐसा अधर में धर्म मुझे स्विकार नहीं अधर मुझे अधर मुझे आजए नहीं प्रॉष एल्म गडेश आजए नहीं ओम अधर मुझे वाए नहीं आजए नहीं आटली से विस्वेटार्ड Om Maha Ganeshae Nama Om Param Devayam Om Vishvaradae Nama Om Maha Ganeshae Nama Om Param Devayam Om Vishvaradae Nama Om Maha Ganeshae Nama श्री महागणेश दर असर गड़ों द्वारा इस प्रकार पराम देव श्री महागणेश की आरात्मा का फल तो इन्हें अवश्य मिलना चाहिए स्वार्ग के देदा यहां रहकर नाच गाना और भोग बिलास में ठो जाते हैं जबकी इसे स्वार्ग में रहकर परम देव श्री महागणेश की आरात्मा करने वाले इन असरों को देदाव से भी अधिक सुष्ट राप्त होना चाहिए तुम सबका कल्यान हो तुम्हारी इच्छा पूरी करने के लिए ही तुम्हारे समी पाया हूँ आखे खोलो भकतराज ओम परम आखे खोलो जैजैशी महागणेश यह मैं क्या देख रहा हूँ गर्ण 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 फिश्री गरेश आपको यह दात इतना लंबा त्या मेरा इतना लंबा दान देखकर स्वामी का भदला हुआ रूप देखकर आश्चरे हो रहा है एक आएक आएक आपका यह दात इतना लंबा कैसे हो गया भगत राज भयासुर परम देखकर महागनेश के हर वतार का रूप बिंदे बिंदे नहीं होंगे तो उने पैचाना करते जा सकता है मैं परम देखकर महागनेश का एक दनत आपतार हूं स्वी मागनेश के एक दंद अवतार की जय हो जय हो जय हो बक्त राज भयाशुर कुछ समय बात तुम्हें परंदेव श्री महागणेश के एक और अवतार की जरजेकार करनी होगी एक और अवतान हाँ पर आप देव श्री महागणेश के घजानन आ उता है कुछ समय बात तुम्हाई भक्ती से प्रसन्न होकर तुम्हें दर्शन देने आ रहे हैं उनके साथ ही देवी वरांगी और देवी शांपुकी भी हैं वे उन दोनों को लेकर स्वर्ग आ रहे हैं एक दर श्री गनेश अमने सज्ञानी भग पर थोड़ी सी कुपा कर दे मुझे केवल इतना बता दे कि गजानन श्री गनेश की पैचान क्या है उनका गजानन अवतारी रूप बिलकुल गौरी पुद्र श्री गनेश के समान है केवल तुम जैसा परम श्री महागनेश भगती उन्हें पैचानने में सफल हो पाएगा परंदू आप तो यह कह रहे थे कि परंदेव श्री वहागनेश का हर अपनार भिन भिन रुपों में आता है फिर गौरी पुद्र श्री गनेश और गजानन श्री गनेश में समानता है क्यूं है सामी एकतर श्री गनेश मेरी मुखताब और हसना उचित है परंदू परंदू मेरी शंका का समधान तो कर दे गौरी पुत्र और गजानन का रूप एक सा क्यूं है गवारी पुत्र और गजानन श्री गनेश का एक समान रूप तो जैसे परंश्री महागणेश भक्तों की परिक्षा है यदि तुम उन्हें पैचान रहे तो तुम्हारी भक्ती सफल हो जाएगी अब तो मैं उन्हें पहचानी जाओंगा क्यूंकि आपने उनका परिक्षे देकर मेरी सहायता जो कर दी है भक्त की फाहरता करना तो भगवान का करतव्य होता है तुम अपनी परिक्षा में असफल ना हो जाओ इसलिए मैं तुम्हें गजानर श्री गनेश का परिचे बताने के लिए यहां चला आया कघा अब धन्य है एक धन्य भिननेश और धन्य है तो अधन्य जो अपने भकतों को कभिय अशफल कोने दिते हैं जाइशी मधनेश जाजे शिमागनेश भ्यक्त राज भयास्र गजानन श्री गणेश की जाजे करो प्रयदाम गजादन सुरु आप लुकषा दिश्यार रहुaimer कि और एकदन स्री गणेश की जैश्यार ओम नमाशी बनाशी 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 बन तार कासुन के तीनों पुत्र आपकी अकण नाराधना में दीन है उनकी हर संकट से रक्षा करना माहा देव अपने पूपादिश्की उनको रखना नाराइन नाराइन ओम गंगन पते नमहा ओम नमशिवाय नमा प्रणाम देथि गुरु शुक्राचारी प्रणाम देवताओं के रिशी नारत देथि गुरु शुक्राचारे के आशिरू में नाराइन नाराइन देथि गुरु प्रणाम का प्रति उत्तर आशिरवात से दिया जाता है प्रश्न से नहीं देवताओं के रिशी को देथि गुरु शुक्राचारे के आशिर्वाती क्या आवश्यक्ता है नाराइन नाराइन अगर आवश्यक्ता ना होती तो ये नारत यहां आपको प्रणाम करने के लिए उपस्तिती क्यों होता मैं तुमारे स्वभाव से भली भांती परिचित्वू नारत तुम अपनी चतुराई को प्रकट करके सबको भ्रहमित करते हो भ्रहमित भ्रहमित ही तो नहीं कर पाता ये नारत कि तो आप मुझे देखकर क्रिपा क्रोधित ना हो देते गुरू देवताओं के रिशी को देखकर दैपत्य गुरु क्रोधित ना होंगे तो क्या होंगे गन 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 गण गन कर भूर, गुरु और रिशी के मद्य तो वही संबंध होता है, जो आत्मा का शरीर से, प्राण का वाईव से इस संबंध पर तो इस संबंध पर सारा संसार कर टा। परंद मुझे आपके साथ किसी भी संबंद्द पर गौरव नहीं हो सकता नारद्पुनी ना तो मुझे आपका परामर्श सुनना है और ना ही मुझे आपकी चतुराइस से ब्रहमित हो लाज नारायन, नारायन, सुनने और सुनने की बात पर एक बात इस्थ्रन हो आई देति गुरू, कि दैत्यमाता दिती भी थो आपकी बात नहीं सुनती, फिर भी आप उन्हें अपनी बात सुनने और समझाने का प्रयास करते रहते हैं, ये हमारा निजी विशह है नारतमुणी, यहां तक भी जानता हूं देत्य गुरू, कि दैत्यमाता दिती आपको दैत्य शत्रू कहकर पुकारती है, नारायन, नारायन, इस बात नो नो ने आपकी इसनी भ्यानों को उपेक्षा की है, कि आप उसे सुनकर सब्द रह जाएंगे, किस उपेक्षा की बात कर रहे हैं तारक पुत्र बिद्दुनमन और कमलाक्ष, विवश और असहाय होकर रहे हैं देत्यमात अदिती के ओक्र सभाव के कारण, तारक पुत्रों का विवश और असहाय होना स्वाहना विद्दू परंतुक तुम्हारे परामर्श की इसमें मुझे कोई आवशक्ता नहीं है नारद बुनी, तुम्पिन बुलाए यहां आ गये हो, तुम्हारे यहां आवशक्ता भी नहीं है, मुझे शिवाराद ना करने दो और चले जाओ यहां से, कैसे चला जाओ जाओ गेति गुरू, क तुम्हारे अपनी शिवाक्ती पर द्रड विश्वास है नारद, मैं मजदार में नहीं दुखने वाला, नाराएन, नाराएन, ओ, बहाँ गड़े शाय नमक, तुम्हारे विश्वास तो सफलता का मुन्मत है, जितु आप ही के भक्तों के समान, आपकी शिवाक्ती का भी, नाराएन, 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 अर्थात दैत मता दित्री के प्रभाव में आकर, तारग्पुत्र कमलाक्ष और विदुन माली ने, शिवाराधन को ध्याक कर, प्रमदेम की आराधना प्राराप कर दी, जिससे उन्हें पर्क सिंगासन नहीं जाए, इन्तु नाराएन, नाराएन, ये दुर्भाग ये तारग्पुत्रों का पीछा नहीं च्कोड रहा है, ये तुम क्या कह रहे हो, नाराध, पेरी बात पर आप तनिक पी संदेह ना करें, रेति गुरू, सत्य पर अडिग है ना, तारग्पुत्रों को वर्दान देने ब्रमदेव, ब्रम लोग से तो निकले, तु आधे मार्ग से ही लोट गए, उनका ब्रम लोग से निकलता ही आनुचित्पा, एक ही तपस्वी को एक याराध्य दो वर्दान नहीं दे सकता, यही तो, यही तो मैंने भी उन्हे समझाया, जिसे, ब्रमदेव को, ब्रमदेव को, नाराएन, ब्रमदेव को समझाने की बुंधी, एक तीन नारत के पास कहां ने देती गुरू, मैंने तो तारख मुत्रों को समझाया, देवी शामुकी और देवी वारंगी का उधारन दिया, कि उन्होंने किस प्रकार श्री महागडेश की आराधना करके उसका प्रतिफल कितना शीक प नारायन, श्री महागडेश की बत्ती का प्रतिफल ऐसा ही होता है देती गुरू, उनकी कृपा ऐसी ही होती है, अदम ते अदम प्राणी भी श्रेश स्थान ताप्त कर लेता है, जजानन श्री गडेश ने देवी शामुकी और देवी वारंगी को केवल देवी पधी नहीं अपितु उन्हें अपने साथ स्वर्ग लोग भी ले गए और तारगपुत्र और देवी दिती हाथ मलते रहे गए, नारायन, नारायन